नमस्कार, आप देख रहे हैं clean News MP और मैं हूं आपके साथ महक कपूर। और वक्त हो चला है मध्य प्रदेश की खास खबरों का। सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। इस दिन जारी होगी 10वीं किस्त, किसानों के खाते में आएंगे इतने रुपए। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की 10वीं किस्त इस महीने 16 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जारी किए जाने की उम्मीद है। लाभार्थी पीएम किसान की आधिकारिक वेबसाइट pmkisan.gov.in पर लॉगिन करके नवीनतम अपडेट प्राप्त कर सकते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार यह 15 से 16 दिसंबर 2021 तक वितरित होने की संभावना है। योजना के अनुसार हर साल सरकार द्वारा किसानों को छह हजार रुपए की नगद राशि हस्तांतरित करने की आवश्यकता होती है। आज से एक्टिव होगी संशोधन आवेदन लिंक, एक लाख से अधिक पदों पर भर्ती, जाने नियम और निर्देश। उम्मीदवारों के लिए बड़ी खबर है, रेलवे भर्ती आरआरबी ग्रुप डी एग्जाम 2021 संभावित रूप से 23 फरवरी 2022 से कई चरणों में आयोजित होने वाली है। बोर्ड के अपडेट के अनुसार आवेदन की स्थिति की जांच के साथ सुधार लिंक आज 15 दिसंबर 2021 से लाइव होगा। जिन उम्मीदवारों के आवेदन खारिज कर दिए गए हैं वे आधिकारिक क्षेत्रीय वेबसाइटों पर R R B C D G dot G O V dot in आदि पर संशोधन लिंक का उपयोग कर सकेंगे। आरआरबी ग्रुप डी परीक्षा 2021 लेवल एक के पदों के लिए आयोजित की जाएगी। कर्मचारियों के लिए राहत भरी खबर, 18 महीने के बकाये डीए एरियर्स पर आई बड़ी अपडेट, जाने कब मिलेगी राशि। केंद्र सरकार के लाखों सेवंथ पे कमीशन कर्मचारियों के लिए खुशखबरी है। मोदी सरकार डीए में 31% की वृद्धि के अलावा टीए, एचआरए, सीए को लेकर कर्मचारियों को बड़ी राहत देगी। अब मोदी सरकार 18 महीने के महंगाई भत्ते के एरियर पर जल्द फैसला ले सकती है। इसके अलावा फिटमेंट फैक्टर में वृद्धि सहित डीए में 3% की वृद्धि भी की जा सकती है। बता दें कि महंगाई भत्ता अभी इकतीस फीसदी है। इस साल जुलाई में पहले डीए सत्रह फीसदी था, जिसे साल 2020 में कोरोना की वजह से फ्रीज कर दिया गया था। एसोसिएशन की बड़ी बैठक आज, कहा नहीं हुआ इनका तबादला तो करेंगे काम बंद। मध्य प्रदेश में इंदौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन से सख्त रुख अपना लिया है। दरअसल हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के महत्वपूर्ण बैठक से पहले एसोसिएशन ने चेतावनी जारी की थी कि वकीलों के साथ दुर्व्यवहार करने वाले न्यायाधीशों का तबादला नहीं किया गया तो वकील हाईकोर्ट में भी काम बंद कर देंगे। इसके साथ ही जिला न्यायालय में हड़ताल जारी रहेगी। वहीं हाईकोर्ट में वकील काली पट्टी बांधकर काम करेंगे। दरअसल बीते दिनों न्यायाधीशों द्वारा वकीलों से कथित रूप से दुर्व्यवहार के मामले सामने आने पर बार एसोसिएशन ने कड़ा रुख इख्तियार कर लिया है। छात्रों के लिए काम की खबर, स्कूल का समय बदला, प्राचार्यों को भी निर्देश जारी। मध्य प्रदेश के स्कूली छात्रों के लिए काम की खबर है। ठंड के मौसम को देखते हुए अशोकनगर कलेक्टर ने स्कूल के समय में परिवर्तन किया है। अब साढ़े आठ बजे से कक्षाएं संचालित की जाएंगी। इसके लिए आदेश भी जारी कर दिया गया है। वहीं देश की आजादी के अमृत महोत्सव अंतर्गत डाक विभाग द्वारा स्कूल शिक्षा विभाग के सहयोग से टीकमगढ़ में 15 दिसंबर को पोस्ट कार्ड अभियान आयोजित किया जाएगा। इसके लिए प्राचार्यों को निर्देश जारी कर दिए गए हैं। अशोकनगर कलेक्टर आर उमा महेश्वरी के निर्देश अनुसार डीओ नीरज कुमार शुक्ला द्वारा जिले में सर्दियां प्रारंभ होने के कारण विद्यालयों में अध्ययनरत छात्र छात्राओं के स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ने की संभावनाओं को दृष्टिगत करते हुए जिले में प्रातः संचालित होने वाले समस्त शासकीय अशासकीय एवं सीबीएसई से संबद्ध विद्यालय 15 दिसंबर 2021 से आगामी आदेश तक प्रातः साढ़े आठ बजे से संचालित किए जाने के निर्देश किया गया है। सरकारी स्कूल में शिक्षक बनने की चाह रखने वाले युवाओं के लिए सुनहरा मौका। मध्य प्रदेश प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा मार्च में आयोजित होने वाली प्राथमिक शिक्षा पात्रता परीक्षा वर्ग तीन के लिए मंगलवार 14 दिसंबर 2021 से एक बार फिर विंडो को ओपन किया गया है। इसके तहत ऑनलाइन फॉर्म भरना शुरू हो गया है, जो कि 28 दिसंबर तक भरे जाएंगे। उम्मीदवार एमपी की ऑनलाइन वेबसाइट पर जाकर peb.mponline.gov.in पर आवेदन कर सकते हैं। दरअसल मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग की ओर और ट्राइबल डिपार्टमेंट के अंतर्गत सरकारी स्कूलों में 5000 प्राइमरी शिक्षकों की भर्ती की जानी है। अधिकारियों में कार्य विभाजन, कलेक्टरों को जारी निर्देश, सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई आज। मध्य प्रदेश पंचायत चुनाव को लेकर दायर याचिकाओं पर आज बुधवार 14 दिसंबर 2021 सुबह साढ़े दस बजे होगी। इससे पहले सोमवार और फिर मंगलवार को सुनवाई होनी थी, जो टल गई थी। वहीं जिला पंचायत अध्यक्ष पद के लिए आरक्षण प्रक्रिया 18 दिसंबर को होगी। आरक्षण से पहले अब सबकी निगाहें सुप्रीम कोर्ट पर टिक गई हैं। उम्मीद की जा रही है आज कोर्ट अपना फैसला सुना देगी। इधर राज्य निर्वाचन आयुक्त ने निर्देश दिए हैं कि जल्द से जल्द तीन वर्ष से अधिक समय में एक ही स्थान पर पदस्थ अधिकारियों के तबादले करने के निर्देश दिए जाएं। सरकार ने एचसी में दिया जवाब, इस दिन आएंगे प्रारंभिक मुख्य परीक्षा 2019-20 के परीक्षा परिणाम। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के उम्मीदवारों के लिए राहत भरी खबर है। दरअसल एमपीपीएससी द्वारा आयोजित राज्य सेवा प्रारंभिक मुख्य परीक्षा 2019 और राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2020 के परीक्षा परिणाम जल्द घोषित किए जाएंगे। मध्य प्रदेश शासन की ओर से हाईकोर्ट ने इस मामले में जानकारी दी है, जिसमें बताया गया है कि तीन हफ्ते भीतर एमपीपीएससी राज्य सेवा परीक्षा 19-20 के रिजल्ट जारी कर दिए जाएंगे। बता दें कि राज्य सेवा परीक्षा में आरक्षण विवाद को लेकर छियालीस याचिका हाईकोर्ट में दाखिल है। मध्य प्रदेश में ठिठुरन से फिलहाल राहत, पचमढ़ी से ज्यादा ठंडा रहा खजुराहो। पाकिस्तान के पास सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ के बुधवार को जम्मू कश्मीर में पहुंचने के आसार हैं। इस सिस्टम के असर हरियाणा और उसके आसपास हवा के ऊपरी भाग में चक्रवात बना हुआ है। इस वजह से हवाओं का रुख बदल गया है। हवाओं के साथ आ रही नमी के कारण बादल छाने से दिन रात का तापमान बढ़ने लगा है। इस वजह से ठंड से फिलहाल राहत मिल गई है। मौसम विज्ञानियों के मुताबिक बुधवार को एक अन्य पश्चिमी विक्षोभ के भी उत्तर भारत की तरफ बढ़ने की संभावना है। जबलपुर में बंद हो सकती है बारह हजार हितग्राहियों की सामाजिक सुरक्षा पेंशन। सामाजिक न्याय विभाग के अंतर्गत सामाजिक सुरक्षा पेंशन लेने वाले बारह हजार हितग्राहियों को पेंशन से हाथ धोना पड़ सकता है। भौतिक सत्यापन न कराने पर अगले माह में उनकी पेंशन बंद हो सकती है। दरअसल शहर में ऐसे करीब इक्यावन हजार पाँच सौ एक हितग्राही हैं जो सामाजिक सुरक्षा व अन्य पेंशन योजना का लाभ ले रहे हैं। सामाजिक न्याय विभाग के आदेश पर निगम ने इन पेंशनरों को सर्वेक्षण व भौतिक सत्यापन में कराया जा रहा है ताकि पात्र अपात्र हितग्राहियों का पता चल सके। तो ये थी दिन भर की दस बड़ी और अहम खबरें। डेली ऐसी अपडेट रहने के लिए clean News MP को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही आप ये न्यूज कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक भी करें। धन्यवाद।